आज का जो विषय है जिसके बारे में हम बात करेंगे, बड़ी विचित्र सी बात है है ना, कि इंसान की लाइफ का जो मोड़ होता है वो क्या मोड़ ले लेता है है ना। मतलब एक इंसान जिसका कारोबार अच्छा चल रहा था, फैमिली लाइफ बड़ी प्यारी चल रही थी, ओए होए के क्या ही बोले, है ना। अचानक से ऐसा क्या हो गया, एक ऐसी कैसी उम्र आई कि उसका हर चीज ठप होता चला गया, उसका सम्मान गिरता चला गया, उसकी प्रतिष्ठा गिरती चली चली गई, उसका जो पैसा था, जो पैसा आमदनी कमा रहा था, पाट करके गिरती चली गई। आप समझे मेरी बात को? ये एक जिंदगी का मोड़ आता है। आपको मैं कुछ कुछ लक्षण भी बताने जा रही, आपको सारी चीजें बताने जा रही, एक से बढ़कर एक इलाज बताने जा रही। और अगर ये सिम्टम आपके कहते हैं ना, आपको महसूस होते हैं ऐसे ऐसे सिम्टम, तो उस चीज के लिए वेट मत करो, बर्बादी बर्बादी के लिए वेट मत करो, सीधी बात है। अब सबसे पहली चीज पहली चीज तो ये मोड़ कौन सा है, मैंने एक बार पहले भी इसके बारे में बात करी थी, हाथ की लकीरों के बारे में भी बात करी थी, लेकिन आज जो चीज है उसको हम दूसरी इलाज डिस्कस करते हैं थोड़ा, क्योंकि कहते हैं ना अपने को एक लेवल कहीं ना कहीं पाशालों को बढ़ाना पड़ेगा। कई बार कुछ छोटी मोटी चीजें करके बात नहीं बनती, एक अलग लेवल पे अपने को कहीं ना कहीं जाना पड़ेगा। जो मोड़ है, जिस मोड़ के बारे में मैं बात कर रही हूं, ये मोड़ है 36 उम्र का। 36 उम्र से 52 इयर्स के बीचों बीच एक ऐसा समय आता है कि एक इंसान की प्रतिष्ठा गिरती चली जाती है, उसका सम्मान गिरता चला जाता है, उसका धन आने का जो स्रोत है वो क्षणे क्षणे बंद होता चला जाता है। कहती है ना, वो तो चलो छोड़ो, आपके खुद के जो ब्लड रिलेशन है वो वो ऐसा व्यवहार करते जैसे आप उनके दुश्मन हो। कोई पूछने को राजी नहीं होता, कोई मंगल काम होता है तो कुछ ना कुछ ऐसा अब शगुन, अब वो कहते हैं ना कुछ ना कुछ गड़बड़ी घर पे, मतलब सच्ची कहूं तो मृत्यु तक हो जाती है मंगल काम होने से पहले। तो अगर ये सारी सिम्टम दिख रही है, अच्छा अगर आपको मूड स्विंग्स आ रहे हैं, मूड स्विंग्स, अब जैसे कहते हैं ना कई लोग बोलेंगे वो तो औरतों में इसमें उसमें हार्मोनल चेंजेस होते हैं, हार्मोनल चेंजेस होते हैं, हार्मोनल चेंजेस भी तो कहीं ना कहीं प्लेनेटरी पोजीशन की वजह से होते हैं, उसको कहाँ निगेट करोगे? यहाँ पर मंगल भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, शुक्र भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हार्मोनल चेंजेस में, चंद्र भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हार्मोनल चेंजेस में। वो कहते हैं ना आपका नसें बार बार खींचना, नसों का खींचना, हाथ में पसीने आना, आप समझे, ये सारे सिम्टम है। आपका जॉ, ये जो ये अचानक से मैं बात नहीं करना, ऐसी ये सिम्टम है। और ये सच कह रही हूं, अगर ये कहते हैं ना एक परसेंट भी लग रहा है तो बर्बादी का वेट ना करो।
एक और चीज आपको बताती, हमको कई बार हम नजरअंदाज कर देते हैं। अगर आपका तीसरा घर बहुत ज्यादा एक्टिव हो गया, आपका आठवां घर बहुत ज्यादा एक्टिव हो गया, आपका बारहवां घर बहुत ज्यादा एक्टिव हो गया, मतलब अच्छा अगर तीसरे ग्रह में, तीसरे हाउस में आपके ज्यादा ग्रह है, आठवें घर पे ज्यादा ग्रह है, चार है, पांच है, तीन है, जो भी बारहवें घर पे ज्यादा ग्रह है, तो आज नहीं कल, कल नहीं परसों एक पॉइंट आएगा। वो कहते हैं ना मुंह की पटकी खा सकते हो, तो पहले ही उसको ना जड़ से उठा के फेंक डालो। मैं फिर इस चीज की बात करती हूँ, वो कहते हैं ना एक गली से हर बंदा जाता है, लेकिन कुछ लोगों को कुछ चीजें जकड़ जाती है। आंखों का, आंखों का जो बवंडर होता है उस पर अटैक करता है। ये किसके साथ होता है? ये राहु बारहवें के साथ होता है। शनि जिसका कुपित होता है, राहु जैसे पितृ दोष होता है वैसे प्रेत दोष होता है। राहु अगर बारहवें घर पे होता है वो हर चीज का धुआं निकालेगा। आपके इर्द गिर्द भी कुछ ऐसी चीजें होंगी जो हो सकता है दूसरे घर के मेंबर को ना जकड़ रही हो, पकड़ रही हो, आपको पकड़ेगी। क्या करोगे अब बताती हूँ। सबसे पहली चीज, ये जितने सिम्टम है ना, कई बार अनजान ऋण दोष भी होता है, ऋण दोष भी होता है, जहां पर एक इंसान का जो वो कहते हैं ना ग्राफ है, वो क्षणे क्षणे गिरता चला जाता है। सवा किलो जो काला जामुन होता है, सवा किलो काला जामुन, उसके ऊपर सबके ऊपर आपने लौंग गाड़ देनी है, फूल वाला साइड ऊपर आना चाहिए। समझ आ गई? जैसे सवा किलो हमने आ, क्या कहते हैं काले जामुन रख दिए, उसके ऊपर आपने लौंग गाड़ देनी। अब आपने क्या करना है, इसको ना किसी मिट्टी के पात्र में रख देना। मिट्टी का जो पात्र होता है उसके ऊपर ये जामुन बिछाकर अपने सामने बैठ के पहले ना माफी मांगो कि जाने अनजाने मुझसे, मेरे बड़ों से, मेरे छोटों से कोई गलती हो गई हो तो माफी देना, अपनी नजर मुझ पे डालो, बस ऐसा। अब आप क्या करोगे, किस मंत्र का उच्चारण करोगे? ओम शम वज्र देहाय नमः, ओम शम वज्र देहाय नमः, ओम शम वज्र देहाय नमः। अरे वो तो चलो छोड़ दो, इज्जत कहाँ मिलती है, हर जगह बदनामी होती है, कोई पूछने वाला नहीं, जहां जाते हो लोग परे हो जाते हैं, ये भी तो सोचो। वो कहते हैं ना एक इंसान बीमार है, दवाई दवाई करने से थोड़ा कुछ होएगा, दवाई खानी भी तो पड़ेगी, सीधी बात है। प्रॉपर चीजों को सिम्टम बताती हूँ, पथरी नहीं है, कितने लोग हैं उनके पास उनकी पथरी नहीं होती। हम लोग सिम्टम, मैं चाहे वो वास्तु भी क्यों ना हो, एक इंसान के हालात से उसका वास्तु बता दो, वास्तु से उसके हालात बता दो। एक मैंने पीछे कंसल्टेशन की, ठीक है, ऑनलाइन कंसल्टेशन, वो उनका नाम नहीं लूंगी, पता नहीं नाम ले सकती कि नहीं, मेरे दिल की वो बहुत करीब है, मेरे को बहुत प्यार करती है, मैं भी उतना उनको बहुत प्यार करती हूँ, सीधी बात है।
अब जैसे क्या हुआ, जो उन्होंने नक्शा भेजा अपने घर का, ठीक है? वो था, क्या कहते हैं, उसमें जो था वेस्ट साउथ वेस्ट में, वेस्ट साउथ वेस्ट में उनका कमरा आ रहा था, जो उन्होंने प्लान भेजा, ठीक है। अब जैसे वास्तु में हम क्या करते हैं, पूरी ग्रेडिंग वगैरह होती है, सैटेलाइट से पूरा निकालते हैं ना। अब जब वो सैटेलाइट से निकाला तो मैंने ना, क्योंकि उन्होंने जो नक्शा दिया था मैं उसको भी मना नहीं कर सकती, तो मैंने उनसे पूछा, मैं कहा आपको डिप्रेशन होता है, ऐसा थकावट थकावट लगता है, रोने रोने का मन करता है? कहती हाँ। तो कहते हैं ना कि इंसान से के हालात से उसका वास्तु बता दो, वास्तु से उसके हालात बता दो, सेम वे एक इंसान के हालात से उसकी पतरी बता दो, पतरी से उसके हालात बता दो, सिंपल बात है। इसमें फोका फाकी वाली चीज होनी नहीं चाहिए, प्रॉपर एलिमेंट को पकड़ के उसका इलाज करने का, सीधी बात है। चलो अब वो मिट्टी के पात्र में गुलाब जामुन रखे, लौंग गाड़ी, ओम शम वज्र देहाय नमा, ओम शम वज्र देहाय नमा, कितनी माला? पांच माला। उसके बाद ये जो मिट्टी का पात्र है उसमें गुलाब जामुन है, गुलाब जामुन के ऊपर लौंग हमने दबाई हुई है, है ना, गाड़ी हुई है, उसको ये ले जाकर किसी भी जो ओल्ड जरूरतमंद जो बुजुर्ग स्त्री स्त्री हैं उनको जाकर ये दे के आओ, पैरी हाथ रखा आशीर्वाद लो, है ना, ऐसे करके। और मन से, मन से, मतलब ऐसे नहीं कि हाँ हाँ फेक नहीं बनने का, फेकनेस अच्छी बात नहीं होती होती, वैसे है है करेंगे, वैसे कोई आ जाए तो दुत्कारेंगे, कोई तरीका है क्या, है पता नहीं क्या ही कर रहे हो वो, तो चलो ठीक है, अपना थोड़ा थोड़े सच्चे सुच्चे मन से रहो आप लोग, इतना इतना छल कपट अच्छी बात नहीं होती होती, सीधी बात है। लोग बोलेंगे हाँ जी शैना जी रात को कुत्ते को रोटी डाली थी, अब कुछ हुआ तो है नहीं, सेंटा क्लॉज थोड़ा कि रात को गिफ्ट दे के जाएगा, क्या बातें करते यार आप लोग, सच्ची कई कई। चलो अब अगली चीज बताती, ये आप फ्राइडे रात को भी कर सकते हो और यही चीज आप सैटरडे रात को भी कर सकते हो। ऊपरी हवा, ऊपरी बंदिश, नजर दोष, अचानक से आंखें आंसू आंसू आना, रोना रोना आना, आंखें भारी होना, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ गड़बड़ी होना, बीमारी आना, मतलब कुछ कुछ ऐसा, वो क्या कहते हैं, जोड़ों में दर्द हो रहा है, ऐसा कुछ बीमारी नहीं है, बुखार नहीं है, लेकिन थकावट लगनी, बॉडी एक सोनी, ये सारे सिम्टम है बाबा, है ना। क्या करोगे फ्राइडे रात को या सैटरडे रात को अपने कलाई पे एक काला धागा लो, पहले तो उसको अपना पूरा मेजर करो। मेजर कर लिया? हाँ जी कर लिया। अब आपने क्या करना है, अपने कलाई पे बांध देना है, है ना, पूरा लपेटा बांधो अपने कलाई पे। अब आप क्या करोगे, गांठें नहीं मारनी, गांठें नहीं मारनी, बस ऐसा लपेटा कर देना, गुच्चड़ मुच्चड़ करके जो होता है वो कर देना। जिन जिन को पहले मैंने एक बार बताया था कुछ टाइम पहले, है जबरदस्त, उनको फट करके पता चला है कि अच्छा लग रहा है, थोड़ा लाइट महसूस हो रहा है, मतलब ऐसे सर से जैसे बाहर गया है, फैक्ट है, हवा में बातें नहीं करूंगी। अब क्या करोगे, सिंपल बात है, अब आपने ना इसको लपेटा बांधना और हाथ पे लपेटा बांध के भैरव जी का आपने ध्यान करना है, मंत्र जाप करो, ओम बटुक भैरवाय देवी पुत्राय सर्वदुष्ट जन मुख स्तंभन ओम क्राम क्रीम क्रोम ठ ठ ठ हुं फट स्वाहा, ऐसे करके ओम भैरवाय नमः, ओम भैरवाय नमः। अगर वो ज्यादा बड़ा लग रहा है तो ओम भैरवाय नमः कर दो, ठीक है, 108 बार करो और फिर सो जाओ। आज भी कर सकते, मतलब सैटरडे रात को भी कर सकते, फ्राइडे रात को भी कर सकते, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अब आपने क्या करना है, सुबह आपने सूर्य उदय से पहले उठ के, सूर्य उदय से पहले उठकर आपने क्या करना है, कंडा लेना है, कंडे कंडे पे कपूर रखना है और इसको पूरा सरसों का तेल लगा दोगे, इसको अपना धागे को हटाकर देखो, अगर तो धागा अचानक से नींद में उतर जाता है तो फिर मत करना, फिर गड़बड़ी है, फिर इसका अलग लेवल का कुछ चीज बताऊंगी, सीधी बात है। कमेंट करना, मैं अलग चीज का बताऊंगी तो बताऊंगी। इलाज मेरे पास बहुत है, इलाजों की कमी नहीं मेरे पास, आप करने वाले बनो, मैं बताने वाली बनूंगी। मेरे को लेकिन रोका मत करो, इजी सा बता दो, इजी सा बता दो, फिर इजी है बहुत है। जो प्रॉपर इलाज करने के लिए बैठे हैं उनके लिए मैं हूं, सीधी बात है, ठीक है। अब आपने उसको, अब आपने क्या करना है, उसको पूरा जला देना है। जला दिया, अब उसको कंडे से जमीन पे करोगे, जब पूरा वो जल जाए, राख हो जाए, तो उसको पूरा अपना राइट पैर से कुचल दो। राइट, घर के बाहर करना, घर के अंदर मत करना, घर के बाहर जाकर करना। अब क्या करोगे, जब ये पूरा कुचल दोगे तो क्या करोगे, थू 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 करोगे और आ जाओगे, मुड़ के नहीं देखोगे। बढ़िया, मतलब बढ़िया हो जाएगा काम, ये लिख के ले लो, ठीक है। एस्ट्रो वास्तु प्रोफेशनल कोर्स की रजिस्ट्रेशन ऑन है, व्हाट्सअप करना, मैं कॉल नहीं उठा पाती। चैनल को सब्सक्राइब करो, मेरा दिल अपने दिल से जोड़ दो, विजय को लाइक करो, शेयर करो, इसलिए करो, सबकी जिंदगी ठा हो जाए। ओके then, bye bye, नमस्कार।